पानी रे पानी, NCERT पाठ्य पुस्तक पृष्ठ संख्या 20। क्या तुम पानी पर कोई कविता या गाना जानते हो? कक्षा में सुनाओ। उत्तर, पानी पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिस रंग में मिल जाए उस रंग जैसा। आभार। हिंदी सिनेमा के गाने से लिया गया। कविता कविता में पानी से जुड़ी कौन सी आवाज को बात कही गई है? कुछ आवाजों तुम भी बताओ। उत्तर, कविता में पानी से जुड़ी हुई निम्न आवाजों के बारे में बता बात की गई है। कल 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 कल, छल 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 छल। कुछ और आवाजें हैं, छपाक छपाक, जर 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 जर। कवि ने क्या कहा है? पानी कहाँ कहाँ है? उत्तर, कवि ने कहा है कि पानी नदी, झरने, झील तथा कौवे में है। नीचे दिए गए जिन का, कामों में पानी जरूरत है उन पर सही का निशान लगाओ। खेल में, गाने में, चाय बनाने में, आटा गूंदने में, लिखने में, नाव नाव चलाने में, चित्र बनाने में, पौधे को उगाने में और पंखा चलाने में। उत्तर लिख, खेल खेलने में, गाना गाने में, चाय बनाने में, आटा गूंदने में, लिखने में, नाव चलाने में, चित्र बनाने में और पौधों को उगाने में, पंखा चलाने में। ऐसे चार काम लिखो जो तुम पानी के बिना कर सकते हो और तुम पानी के बिना नहीं कर सकते हो। उत्तर, बोलना, चलना, पढ़ना, खेलना जैसे काम मैं बिना पानी के कर सकता हूँ। खाना खाना, बर्तन धोना, नहाना, कपड़े धोना जैसे काम मैं बिना पानी के संभव नहीं है। किसके लिए कितना? इन कामों में सबसे ज्यादा पानी जिसमें लगता है उसे उसे पहले लिखो और बाकी ज्यादा कम से कम क्रम में लिखो। काम, नहाने में पानी, नहाने में पानी में नहाने में, पीने में, घर धोने में, खेत में पानी देने में, आटा गूंदने में। उत्तर, खेत में पानी देने में, घर धोने में, नहाने में, आटा गूंदने में और पीने में। NCERT पाठ्य पुस्तक पृष्ठ संख्या 21। कहाँ कैसे कहाँ से मिलते है पानी? तुमने कविता में नदी, झरने, तालाब और कुएं के बारे में पढ़ा। इनमें से हमें पानी मिलता है। तुम पानी कहाँ कहाँ से लाते हो? तुम्हारे घर में या घर के आसपास उनसे जो जो है उन पर घेरा लगाओ। झील, केवा, कौवा, तालाब, झरना, सागर, नदी, नहर, ट्यूबवेल, नल, नलकूप, टोला, टोका और गर्म स्रोत। उत्तर, झील, कुआं, तालाब, झरना, सागर, नदी, नहर, ट्यूबवेल, नल, नलकूप, टाका और गर्म स्रोत। घिरा हुआ खुला, तालाब, नल और टाका।
क्या तुमने कभी जीवन में गर्म पानी निकालते हुए निकलते देखा है? कहाँ? मैंने मणिकर्णिका घाट में जमीन से गर्म पानी निकलते देखा है। क्या तुम्हारे गांव या शहर में कोई नदी बहती है? यदि हाँ तो उसका नाम लिखो। उत्तर, हाँ, मेरे शहर में से यमुना नदी बहती है। क्या तुम कुछ नदियों के नाम जानते हो? उनके नाम लिखो। कुछ नदियों के नाम नीचे लिखे गए हैं। यमुना, गंगा, गोदावरी, सतलज, चेनाब, महानदी, ब्रह्मपुत्रा आदि। तुम्हारे घर में पानी, पीने का पानी कहाँ से आता है? उत्तर, मेरे घर में पीने का पानी पाइप से आता है। क्या पानी लाए लाने के घर से दूर जाना पड़ता है? पानी लाने में कितना समय लगता है? उत्तर, मेरे घर में पानी पाइपलाइन से आता है, इसलिए हमें दूर जाने की जाना नहीं पड़ता है। मैंने सुना है कि कुछ गांवों में लोगों को पानी लेने के लिए मीलों दूर जाना पड़ता है। क्या आसपास के लोग भी वह सामने वहीं से पानी लेते हैं? हाँ, मेरी पूरी कॉलोनी में जल बोर्ड का पानी आता है। क्या ऐसे भी कुछ लोग हैं जिन्हें वहां से पानी भरने नहीं दिया जाता? उत्तर, नहीं, ऐसा कोई भी नहीं है। पानी को भरकर रखने की जरूरत क्यों पड़ती है? पानी को भरकर रखना इसलिए जरूरी है कि पानी नहीं आने पर हम इसका इस्तेमाल कर सके। तुम्हारे घर के लिए पानी भरने का काम कौन करते हैं? उत्तर, मेरे माता पिता यह काम करते हैं। मैं कभी कभी उनकी मदद करता हूँ। NCERT पाठ्य पुस्तक पृष्ठ संख्या 22। नीचे दिए गए चित्रों में से उनमें रंगे भरो और जिनमें तुम पानी भरकर रखते हो। NCERT पाठ्य पुस्तक संख्या 22 देखें। उत्तर स्वयं करो। तुम्हारे घर में यदि किन्हीं और चीजों में पानी भरकर रखा जाता है तो कॉपी में उनका चित्र बनाओ और नाम भी लिखो। उत्तर स्वयं करो। चित्र में दिए सभी बर्तनों में यदि ऊपर तक पानी भरा होता तो एक, किसी बर्तन में सबसे कम पानी होगा। दूसरा, किसी बर्तन में सबसे ज्यादा पानी होगा। यह तुम कैसे कह सकते हो? उत्तर, लोटा में सबसे कम पानी होगा और बाल्टी में सबसे ज्यादा पानी होगा। यह बर्तन के आकार और देखकर कह सकते हैं। NCERT पाठ्य पुस्तक पृष्ठ संख्या तेईस, छुट्टी चकराई। छुटकी चकराई। तुम्हारे, तुम्हें क्या लगता है, क्या छुटकी से गिलास में कम पन्ना था? उत्तर, चूंकि पन्ना एक बर्तन से दूसरे बर्तन में डाला गया था, इसलिए छुटकी से गिलास में कम पन्ना, कम पानी नहीं था। पानी कहाँ कहाँ से मिलता है? वर्ग पहली में ढूंढो और घेरा लगाओ। क्या तुम दस और ढूंढ पाओगे? उत्तर, बावड़ी, झील, बारिश, कुआं, सागर, नहर, नदी, टांका और तालाब। मैं दस से ज्यादा ढूंढ पाया। NCERT पाठ्य पुस्तक पृष्ठ संख्या 24। इनमें से अलग है उस पर घेरा लगाओ, बताओ क्या है? नदी, पहाड़, तालाब, सोता, नहाना, कपड़े धोना, तैरना, कंधी करना, आटा गूंदना, मछली, बत्तख, बंदर, मगरमच्छ, कछुआ, कार, नाव, बस, रेलगाड़ी, साइकिल। उत्तर पहाड़, कंधी, कंधी करना, बंदर और नाव। पहाड़ पर जरूरी नहीं कि पानी हो, कंधी करने में पानी की जरूरत नहीं होती है। बंदर पानी में नहीं रहता है, नाव पानी में नहीं चलती है। रंगों से खेल। एक कागज को बीच से मोड़ो। अब खोलकर अलग अलग रंगों के कुछ बूंदे डालो। कागज को फिर से मोड़कर दबा दो। खोलकर देखो क्या बना। उत्तर स्वयं करो।